नमस्कार सभी को, मैं नील बेनीवाल Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। एचएसएससी का एक दो हज़ार बीस कैटेगरी नंबर तेईस का पेपर जो है एचएसएससी ने लिया है और कब 18 तारीख को सेकंड शिफ्ट में पेपर कंडक्ट करवाया गया है। पेपर किस चीज़ का था तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे। अब वर्कशॉप मशीन ऑपरेटर का ये पेपर था और ये पेपर हमारे साथ शेयर किया है बघेल और गगन भाई ने, तो इनका बहुत बहुत धन्यवाद। स्टार्ट करते हैं देखिए और देखते हैं इस पेपर में एचएसएससी ने किस लेवल के क्वेश्चन पूछे हैं और आपके math, Hindi, English, haryana gk, India GK सारे क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं देखिए, सबसे पहला यहाँ पे जो क्वेश्चन रहेगा कि मुगल प्रशासन में जो आपका अमील गुज्जर जो है वो क्या होता था, तो किसको बोला जाता था, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर कौन सा बन जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड बनेगा यहाँ पे राजस्व संग्रहकर्ता या हम रिवेन्यू कलेक्टर जो है बोल सकते हैं। यहाँ पे अमील की जगह आपका जो है अमल गुज्जर भी लिखा हो सकता है, अमल अमल भी हो सकता है, तो ये भी आपको ध्यान, अमल गुजार, सॉरी अमल गुजार जो है वो लिखा हो सकता है, तो उसका भी आपका यही मतलब है। और इसका मतलब क्या होता है कि जो आपका जिले का जो राजस्व अधिकारी जो होता है, राजस्व अधिकारी जो है उसको आपका अमल गुज्जर या अमील गुज्जर जो है वो बोला जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अगर नगर अगर नगर प्रधान पूछ ले तो कौन हो जाएगा, तो आपका कोतवाल हो जाएगा, ये भी आप ध्यान रखोगे। नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखिए कि हरियाणा में जो है संगमरमर कहाँ पे पाया जाता है, तो कहाँ पे, ये क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया था और एचएसएससी ने भी पहले पूछ लिया है, महेंद्रगढ़ ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको ये भी पता है कि जो महेंद्रगढ़ जो है ये आपका कौन सा खनिजों का जो है शहर, इसको बोलते हैं खनिजों का आपका शहर हो जाएगा कौन, महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ में आपका संगमरमर पाया जाता है, एस एसबेस्टस जो है ये भी आपका महेंद्रगढ़ में पाया जाता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जो आपका स्लेट पत्थर है, और आपको ध्यान रखना है स्लेट पत्थर के बारे में एचएसएससी ने क्वेश्चन पूछा था, तब यहाँ पे जो ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा गुरुग्राम जो वो राइट आंसर माना था, लेकिन अगर स्लेट पत्थर का आपका जो रेवाड़ी दिया है तो हम रेवाड़ी को उसको टिक करेंगे, तो ये इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। अगर रेवाड़ी दिया हो तो हम स्लेट पत्थर में रेवाड़ी के साथ जाएंगे, अगर रेवाड़ी नहीं दिया गुरुग्राम दिया है तो गुरुग्राम के साथ जाएंगे, जैसे कि एचएसएससी ने जो है अभी एग्जाम में किया था। इसके अलावा जो है संगमरमर आपका महेंद्रगढ़ में हो जाएगा, चूना जो है चूना आपका कहाँ पे रोहतक का हो जाएगा, ये भी आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए एमेनुअल कांत जो है इनका एक क्या रहेंगे, तो ये क्या रहेंगे, एक जर्मन दार्शनिक रहेंगे आपका German philosopher, option number A जो है यहाँ पे वो राइट आंसर हो जाएगा इसका। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो छठा क्वेश्चन दिया गया कि हरियाणा सरकार के द्वारा जो है दिया जाने वाला उच्चतम खेल पुरस्कार कौन सा हो जाएगा, तो उसका नाम बताइए, तो कौन सा हो जाएगा, वो आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे भीम अवार्ड हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो इसको ये भी ध्यान रख सकते हैं, हाईएस्ट स्पोर्ट्स ऑनर जो है हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाने वाला वो आपका कौन सा भीम अवार्ड हो जाएगा। शुरू कब हुआ, तो 2001 में जो आपका भीम अवार्ड देना शुरू किया गया था। और यहाँ पे भीम अवार्ड में अगर आपसे ये पूछ ले कितनी राशि दी जाती है, तो 5 लाख रुपए जो राशि दी जाती है, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पे जो आपका दूसरा दिया हुआ है एकलव्य, एकलव्य कौन सा हो जाएगा, ये आपका पहले वाला, तो इसमें क्या आप, ये आपका अवार्ड किससे रहेगा, तो आपका एक्सीलेंस इन स्पोर्ट्स पर्सन यानी जूनियर स्पोर्ट्स पर्सन से जुड़ा हुआ आपका जो एकलव्य अवार्ड रहेगा। और इसमें जो है कितनी राशि, तो 1 लाख रुपए जो वो राशि दी जाती है। इसके अलावा विक्रमादित्य अवार्ड जो दिया गया है आपके सामने, ये जो थर्ड ऑप्शन है ये आपका किसको दिया जाता है, तो जो आपका जूनियर स्पोर्ट्स जो होते हैं उसमें जो रेफरी जो होते हैं, रेफरी या अंपायर जो होते हैं उनको दिया जाता है। और इसमें कितनी दो लाख रुपए जो है वो राशि दी जाती है। आप इनको लिख सकते हैं, यहाँ से क्या पता एग्जाम में, नेक्स्ट एग्जाम में ये चीज पूछ ली जाए। इसके बाद नेक्स्ट देखिए सातवां की न्यूट्रल फ्लेम आपका ये कौन सा हो जाएगा, सब्जेक्ट एलिमेंट्री क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आठवां जो रहेगा इसमें क्या है, तांबे की तारों को एक आयताकार कुंडली को एक चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है, प्रेरित विद्युत की दिशा एक बार प्रत्येक डैश में बदलती है, तो आधा घूर्णन आपका हाफ रिवोल्यूशन जो है इसका राइट आंसर रहेगा आठवां का। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो रहेगा आपको ये बताना कि वेल्डिंग प्रक्रिया, ओके ये तो आपका जो है आपका सब्जेक्ट एलिमेंट्री रहेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसके बाद राजा नाहर सिंह जो है हरियाणा के किस जिले के अंतिम शासक थे, तो कहाँ कहते हैं, कितनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा वल्लभगढ़। वल्लभगढ़ के जो आपके वल्लभगढ़ का शेर जो है वो बोला जाता है किसको, जो आपका राजा नाहर सिंह को, और इन्हीं को जो है चांदनी चौक पे फांसी दे दी गई थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो है आपका नेतृत्व वल्लभगढ़ से किया था राजा नाहर सिंह ने। इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है हिसार से किसने नेतृत्व किया था, तो ये भी आप ध्यान रखोगे, यहाँ पे इसको लिख लेते हैं। देखिए मोहम्मद आजम जो है, मोहम्मद आजम ने जो है हिसार से आपका नेतृत्व किया था, ये आप ध्यान रखोगे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है सबसे पहले कहाँ से शुरू हुई हरियाणा में, आपकी अंबाला से शुरू हुई थी, ये भी आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो बारहवां क्वेश्चन दिया गया कि वर्तमान में जो है मेरी माँ की उम्र मुझसे दुगनी है और मेरे पिताजी की जो है मेरी माँ से दस वर्ष बड़े हैं। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं ये तो हो गया, यानी सेल्फ का हम बात करते हैं, ये तो खुद की होगी और ये माँ की होगी, ये जो पिता की होगी, और इसके अलावा और कौन दी है, या नानी जी, तो यहाँ पे नानी की होगी। तो इनकी चारों की हमने यहाँ पे नोट कर ली। अब देखिए इसने क्या बोला है यहाँ पे कि मेरे पिताजी की उम्र जो है मेरी माँ से, सबसे पहले तो ये हो गया वर्तमान में मेरी माँ की उम्र मुझसे दुगनी है, यानी खुद की अगर एक्स है तो माता की कितनी टू एक्स हो जाएगी। इसके बाद क्या बोला है कि मेरे पिताजी जो है माँ से दस वर्ष बड़े हैं तो पिताजी की कितनी, तो टू एक्स प्लस दस जो है इनकी एज हो जाएगी। इसके बाद क्या है, नानी जो है उम्र में तीन गुना बड़ी है जो कि पिचहत्तर वर्ष है, यानी तीन गुना कितनी हो जाएगी, मेरे नाना जी की, नानी जी की उम्र जो है मुझसे तीन गुनी, यानी इनकी कितनी है तो तीन एक्स है, और यहाँ पे कितनी हो जाएगी तो सेवेंटी फाइव जो इसकी वैल्यू दी हुई है। यहाँ से हमारी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पच्चीस वर्ष जो है एक्स की वैल्यू आ जाएगी, जो कि आपकी यहाँ पे अब हम जो है हर एक की वैल्यू यहाँ पे निकाल सकते हैं। अब इसने क्या पूछा है कि आपके पिताजी और नानी की उम्र में, तो आपके नानी की उम्र तो 75 दे रखी है, पिता की कितनी हो जाएगी तो 25 दूनी 50 और 50 प्लस में 10 आपकी कितनी 60 हो जाएगी, और यहाँ पे नानी की कितनी है तो 75, कितना डिफरेंस हुआ तो 15 का। यहाँ पे राइट आंसर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए यहाँ पे चौदहवां क्वेश्चन जो दिया गया है कि निम्न में से कौन सा जो है मनीष जोशी बिस्मिल का प्रसिद्ध एकल थिएटर कार्य है। दोबारा से रिपीट में क्वेश्चन है, एचएसएससी ने ये पहले भी क्वेश्चन पूछ लिया है और इसका जो है ऑफिशियल आंसर की भी आ चुके हैं। जैसे कि आपको पता है जो आपके दो से लेकर छह तक की छह अगस्त तक की ऑफिशियल आंसर की आ चुकी है। कल से सॉरी आज से ही जो हम क्लास स्टार्ट करेंगे ये सारी की सारी, और आपको जो है अलग अलग सब्जेक्ट वाइज सबसे पहले आज जो है कंप्यूटर की क्लास आएगी तो उसमें है आपके सारे कंप्यूटर के क्वेश्चन जो है वो इसमें कवर किए जाएंगे ऑफिशियल आंसर की के साथ। तो यहाँ पे देखिए मनीष जोशी जो है इनका संबंध कहाँ से रहेगा तो हिसार से इनका संबंध रहेगा, और इनकी प्रसिद्ध एकल थिएटर कार्य कौन सा हो जाएगा तो कहानी रंग महल की जो है इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आपका रहेगा यहाँ पे सेकंड।
सॉरी, इसका आपका क्या बनेगा, देखिए यहाँ पे जो ये आंसर नहीं बनेगा, इसका बनेगा कहानी रंगकर्मी की, जो कि आपका पहले भी पूछ लिया गया और ये आपका जो है ऑफिशियल आंसर रहेगा। इसको आप दोबारा से नोट कर सकते हैं कि आपकी मनीष जोशी जो कि बिस्मिल है, जो कि एक प्रसिद्ध एकल थिएटर है, इनका कार्य कौन सा हो जाएगा, इनका कहानी रंगकर्मी की जो है ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ से संबंध रहेगा, तो इनका हिसार से संबंध रहेगा। तो आप इसको नोट कर सकते हैं, दो बार एग्जाम में पूछ लिया गया है, आगे भी इसको पूछा जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए जो पंद्रहवां क्वेश्चन की आपके सामने अकबरनामा जो है इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया। तो अकबरनामा अगर यहाँ पे अंग्रेजी ना दिया होता, आपके सामने सीधा ही दिया होता, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, तो अकबरनामा जो है वो किसकी रचना है, ये अबुल फजल की जो है वो रचना है, अबुल फजल की। लेकिन यहाँ पे क्या दिया गया, बाद में उसका जो है अंग्रेजी में अनुवाद कर दिया गया किसके द्वारा, हेनरी बेवरिज के द्वारा। राइट आंसर जो बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए बनेगा यहाँ पे। अबुल फजल जो है वो आपकी क्या हो जाएगा, अकबर के जो नौ रतन थे, नौ रतन जो थे उनमें से आपका एक था कौन, अबुल फजल, जो कि यहाँ पे आपके सामने देखिए चौथे ऑप्शन में दिया हुआ है। तो अबुल फजल, यहाँ पे कुछ एक बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, क्वेश्चन को पूरा नहीं देखते। तो अकबरनामा का यहाँ पे अंग्रेजी में पूछा तो आपका हेनरी बेवरिज जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर सीधा पूछा होता तो आपका अबुल फजल हो जाता। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए बनेगा। इसके अलावा अकबर के बारे में आपको ध्यान रखना है, जो आपका अकबर, इसका शासनकाल कब से कब तक था, तो पंद्रह सौ छप्पन में जो है पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था हुआ था तब से लेकर जो है आपका सोलह सौ पांच तक जो है अकबर ने शासन किया था। यानी अकबर का जो अकबर का जो है टाइम पीरियड चला था। इसने जो है एक धर्म जो है वो चलाया था, कौन सा, दीन इलाही धर्म जो है वो चलाया था। और इसको अपनाने वाला जो पहला और लास्ट हिंदू जो कौन था वो आपका बीरबल था, बीरबल। और बीरबल का जो असली नाम भी कई बार पूछ लिया गया है तो वो आपका क्या हो जाएगा, महेश दास जो है इसका असली नाम हो जाएगा, जो बीरबल का ओरिजिनल नेम जो रहेगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा कौन सा, हेनरी बेवरिज। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने सत्रहवां क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी जो सुपर थर्मल पावर प्लांट है। और हाँ, एक यहाँ पे देखिए ये जो शख्स है इसके बारे में काफी ज्यादा जो है एचएसएससी का ये फेवरेट हुआ पड़ा है अभी, अलबरूनी। अलबरूनी की जो किताब है, कौन सी बुक है, कौन सी किताब उल हिंद जो है उसी में जो है आपके ब्रह्म सरोवर का जिक्र है। एक आपका अलबरूनी, एक आपका ब्रह्म सरोवर, ये जो है एचएसएससी काफी फेवरेट हो गए हैं अभी। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट जो दिया गया सत्रहवां, इंदिरा गांधी सुपर थर्मल शक्ति परियोजना जो है हरियाणा के किस जिले में स्थित है। तो आपका इंदिरा गांधी, या हम इसका दूसरा नाम एक और भी बोल सकते हैं, कौन सा, अरावली सुपर तापीय, अरावली सुपर तापीय जो आपका प्रोजेक्ट या सुपर तापीय परियोजना कौन सी हो जाएगी, तो ये आपकी कहाँ पे, झज्जर में रहेगी। ऑप्शन नंबर जो है बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी जो है स्थापना कब हुई, तो जो आपकी झज्जर वाला जो है आपका इंदिरा गांधी, इसकी जो है स्थापना कब हुई, तो ये भी आप इसको नोट कर सकते हैं, यहाँ से भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। चार मार्च दो हज़ार ग्यारह को जो है इसकी स्थापना हुई, चार मार्च दो हज़ार ग्यारह को। इसकी जो है पावर कितनी है, तो टोटल ये पंद्रह सौ मेगावाट का जो है आपका प्लांट जो है वो रहेगा पंद्रह सौ मेगावाट का। इसके अलावा खेदड़ में आपका कौन सा है, तो Rajiv Gandhi thermal power plant हो जाएगा। यमुनानगर में आपका कौन सा, जो, जो दीनबंधु तापिया छोटूराम, दीनबंधु, दीनबंधु जो आपका तापिया छोटूराम जो है आपका प्रोजेक्ट वो आपका यमुनानगर में रहेगा। इसके अलावा जो आपका ककरोई में आपका कौन सा सूक्ष्म जल परियोजना ककरोई की रहेगी, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। यहाँ से सारी की सारी जो है क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो क्वेश्चन दिया गया अठारहवां, तो अठारहवें में आपका क्या आएगा कि एक सेकंड इसको करते हैं। देखिए अठारहवें में क्या दिया गया कि आपका डैश का विकास जो है रिकॉर्डिंग, पुनर्लेखन, उच्च कोटि की वीडियो चलाने के लिए। तो इंग्लिश में देखिए Which was developed to enable recording, rewriting and playback of the high definition video यानी HD as well as storing large amount of data, तो कौन सी ब्लू रे डिस्क हो जाएगी, यानी ब्लू रे डिस्क है, या हम इसको और कौन सा बी डी आपको बोल सकते हैं। जैसे आपका सी डी जो होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, उसी तरह आपका बी डी है ब्लू रे डिस्क, तो ये भी आप ध्यान रखोगे। और इसके अलावा हाँ एक इंपॉर्टेंट बात की, जैसे कि आपने पहले देखा होगा कि जो आपका हमारा बारह जैन मंदिर जो इससे जुड़ा हुआ एक डाउट था, बारह जैन मंदिर, तो अभी एचएसएससी के आंसर किया गया है और इसका राइट आंसर जो क्या माना गया है, सोनीपत जो इसका राइट आंसर माना गया, हमने पहले भी डिस्कस किया था। ये बारह ना होकर ये कौन सा बड़ा जैन मंदिर जो है ये दिया गया था। एचएसएससी ने आपको पता है जो ट्रांसलेशन में जो है काफी सारी गड़बड़ी कर रखी है हर एक एग्जाम में, तो इसलिए आप याद रख सकते हैं बारह जैन मंदिर जो आपका सोनीपत में है। वैसे भी कोई दिक्कत नहीं है, हम कल से जो है स्टार्ट करें दोबारा से कंप्लीट सोल्यूशन करना ऑफिशियल आंसर की के हिसाब से, सब्जेक्ट वाइज जो है हम इसको डिस्कस करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने है कि यह सेना जनरल जो हरियाणा से आते हैं उन्होंने 2007 से 10 के बीच में भारतीय सेना के तेईसवें प्रमुख के रूप में सेवा दी है। दोबारा से रिपीटेड क्वेश्चन कब आया था ये, तो 16 जुलाई को जो आपका पेपर हुआ था, 16 जुलाई को कौन सी थर्ड शिफ्ट में, 16 जुलाई को थर्ड शिफ्ट में आपका टीबी हेल्थ विजिटर का एग्जाम था, टीबी हेल्थ विजिटर का, और उसमें जो है आपका सेम डिट्टो क्वेश्चन पूछा गया था, यही का यही। और जब इसकी ऑफिशियल आंसर की आई तब इसका राइट आंसर क्या माना गया, दीपक कपूर जो है इसका राइट आंसर माना गया। और यहाँ पे जो है ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा हो जाएगा, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी बनेगा राइट आंसर इसका। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं, हो सकता है आगे भी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए। इसके अलावा जो आपके हरियाणा से जितने भी आपके सेना जो अध्यक्ष आते हैं वो सारे के सारे मैंने टेलीग्राम पे शेयर कर दिए हैं, यानी तीन चार है वो सारे के सारे शेयर किए हूँ, आप जाकर उनका टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग जो है पूरी उनकी डिटेल दी हुई है, आप जाकर उसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने है इक्कीसवां की which of the following can't be the probability of an event of a random experiment. तो देखिए कल हमने एक क्वेश्चन किया था, कल के पेपर में क्वेश्चन आया था कि आपकी जो है मैक्सिमम यानी आपकी फुल चांस जो है वो किसके होंगे, आ, कोई भी चीज जो है उसके हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी होगी वो उसकी प्रायिकता कितनी होती है, तो एक होती है। मैंने आपको बताया था कि जो आपकी प्रोबेबिलिटी है वो जीरो से लेकर एक के बीच में लाई करती है, ना तो प्रोबेबिलिटी आपकी एक से ज्यादा होगी ना आपकी जीरो से कम होगी, यानी इसी के बीच में जो वो आपकी लाई करेगी। और उसी तरह से जो है यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा। इसने क्या बोला कि आपकी जो एक घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती, तो कौन सी नहीं हो सकती, जो आपकी एक से ज्यादा होगी या जीरो से कम होगी। अब यहाँ पे देखिए पंद्रह परसेंट जो दिए हो तो पंद्रह परसेंट का मतलब क्या है, पंद्रह बटे सौ, हम जीरो हटाए परसेंटेज हटाएंगे तो आपका जीरो पॉइंट वन फाइव बनेगा, यानी ये आपका जीरो से इसके बीच में है जीरो पॉइंट नाइन भी हो जाएगा। इसके अलावा दो बटे तीन है, ये हम करेंगे तो zero point six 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 seven के आसपास बनेगा, तो ये भी है। ये देखिए ये आपका क्या रहेगा, आपका जीरो से छोटा है माइनस वन पॉइंट फाइव, तो आपका राइट आंसर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो इस तरह के देखिए हर एक एग्जाम से कहीं ना कहीं आपके रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो पूछे जा रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने है, देखिए आपका बाईसवां क्वेश्चन दोबारा से रिपीटेड क्वेश्चन पहले भी पूछ लिया गया, हरियाणा के निम्न में से किस भौगोलिक स्थान पर जो है यमुना नदी प्रविष्ट करती है, तो कहां पे हो जाएगा आपका कलेसर वन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसके अलावा एक यमुना नदी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन और भी आया था जिसमें यह पूछा था कि चंपासर ग्लेशियर से जो है, चंपासर ग्लेशियर से जो आपकी कौन सी नदी जो है वो निकलती है, तो कौन सी हो जाएगी, तो वो आपकी यमुना नदी हो जाएगी जो कि आपकी चंपासर ग्लेशियर से निकलती है। इसके अलावा जो आपका ताजेवाला बैराज जो है ये आपका यमुना नदी पर है, और उस, क्योंकि ये काफी पुराना हो गया था और उसके बाद क्या है इसी को रिप्लेस करने के लिए आपका उन्नीस सौ निन्यानवे में जो है आपके हथनी कुंड जो है इसने ताजेवाला बिराज को जो है रिप्लेस कर लिया था, क्योंकि अब ये वर्किंग में नहीं है, काफी पुराना हो गया है, अभी इसकी जगह पे नया बना है जो कि आपका कौन सा हथनी कुंड हो जाएगा। 23 जो दिया गया आपका straight polarity welding, option number A इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कि आपका हरियाणा के इस नगर को प्राचीन समय में क्या इकदार, क्या यहाँ पे दिया गया इरदार, यहाँ पे इकदार होना चाहिए, इकदार के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये कौन सा हो जाएगा आपका फतेहाबाद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे फतेहाबाद फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ इक्यावन में जो है इसकी स्थापना की थी और इसका जो है नाम आपका क्या इकदार था। अगर यहाँ पे जो आपका किला या दुर्ग के बारे में भी क्वेश्चन पूछा गया तो आपका हिसार हो जाएगा, हिसार का पुराना नाम हिसार है, फिरोजा जो है वो हुआ करता था, तेरह सौ चौवन में जो है इसको फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था। इसके अलावा फतेहाबाद जो है इसकी स्थापना कब हुई, यानी पहले तो जो है जो आपकी नॉर्मल बताई गई है जो कि तेरह सौ इक्यावन में जो आपकी फिरोज शाह तुगलक ने अपने बेटे के नाम पे फतेह सिंह के नाम पे इसका नाम फतेहाबाद रखा। लेकिन जब हरियाणा का गठन हुआ उसके बाद जो है दोबारा से जब फतेहाबाद का कब गठन हुआ तो ये हुआ आपका पंद्रह जुलाई, पंद्रह जुलाई 1997 को। तो 15 जुलाई 1997 को एक तो आपका फतेहाबाद बना, तो दूसरा आपका कौन सा झज्जर जो है ये बना था, ये आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जो है रोहतक आपका कब बना था, तो रोहतक आपका जो है एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को ही बना था। रेवाड़ी, रेवाड़ी आपका कब, तो एक नवंबर 1989 को जो आपका रेवाड़ी बना था। और कैथल भी जो है इसी के साथ बना था, यानी रेवाड़ी और कैथल जो है एक साथ बने थे। तो ये यहाँ से इस चीज़ को आप नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए सताईसवां क्वेश्चन, डिट्टो वही का वही क्वेश्चन, सेम फॉर्मूला लगेगा। टेन ए और टेन बी की वैल्यू दी हुई है, टेन ए प्लस बी जो है वो यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे देखिए दोनों के आप फॉर्मूले नोट करोगे, क्या पता अगले एग्जाम में यहाँ से पूछ रहे। देखिए एक तो आपका यहाँ पे क्या टेन ए प्लस बी जो है वो पूछा गया कि वो आपका क्या होगा, तो जब यहाँ पे ऊपर जो प्लस दिया हुआ है तो हम जो फॉर्मूले में क्या करेंगे, तो फॉर्मूला ऊपर हमारा क्या आ जाएगा टेन ए प्लस में ten B, ten A plus में टेन बी ऊपर हो जाएगा, लेकिन जब ऊपर प्लस है तो यहाँ पे नीचे क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा, one minus tan A plus में टेन बी। अगर इस तरह का क्वेश्चन दोबारा से आ जाए तो आपके प्लस के केस में आपका क्या होगा, तो प्लस के केस में ऊपर प्लस आएगा नीचे माइनस आएगा। लेकिन अगर यहाँ पे क्या दिया होता टेन ए माइनस बी बताओ, तो टेन ए माइनस बी अगर पूछ लेता तब हम क्या करते, तब हम वही करते, सेम फॉर्मूला लगता, बस हमारे साइन चेंज हो जाते, क्या हो जाते tan A minus tan B, tan A minus tan B और डिवाइड में वन, यहाँ पे ऊपर माइनस है तो नीचे प्लस हो जाएगा, one plus tan A tan B. तो ये हमारा फॉर्मूला है, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। इससे जो आपके क्वेश्चन निकल जाएंगे। और यही जो आपका डिट्टो है, बस यहाँ पे टेन ए की जगह आपको वैल्यू कितनी रखनी है, एक बटा दो रखनी है, टेन बी की जगह आपको कितनी एक बटा तीन रखनी है, और बाकी जो इसको करके आप सोल्व कर दोगे। लेकिन देखिए काफी सारे बच्चे जो है इसको अभी तक सोल्व करके नहीं दिखा रहे। मैं हर बार क्लास में एक दो क्वेश्चन देके जाता हूं ताकि जो आप उसकी प्रैक्टिस कर लें, लेकिन आप क्या है बस बैठ के आराम से लेट के क्लास देखते हो तो इससे कोई फायदा नहीं होने वाला। एक दो क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं, आप उनकी प्रैक्टिस भी क्या कीजिए। अब आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे सिंपली ये वैल्यू पुट करनी है और आपका यहाँ पे राइट आंसर जो वो आ जाएगा। सत्ताईसवें का राइट आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में कर देना। इसी में इसमें आपका ही फायदा है, मेरा को, कोई फायदा जो है वो इसमें होने नहीं वाला। कहीं सोचो कि हाँ सर का जो है फायदा हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए जो अट्ठाईसवां क्वेश्चन दिया गया कि this flower has a largest area under the cultivation in Haryana, तो कौन सा हो जाएगा आपका मेरीगोल्ड या गेंदा जो है इसका ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 29 जो दिया गया बेरिलियम डैश के साथ आपका विकर्णीय संबंध दर्शाता है, यानी आपका beryllium show diagonal relationship with aluminium, option number second. इसके बाद 31 देखिए कि भारत में मिनी क्यूबा किसे कहा जाता है। आपको क्यूबा पता है क्यों, क्योंकि क्यूबा में काफी सारे बॉक्सर जो है वो निकलते हैं, इसीलिए भिवानी में आपको पता है भिवानी में आपके सबसे ज्यादा बॉक्सर निकलते हैं, इसलिए आपको मिनी क्यूबा जो है आपका भिवानी को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और भिवानी में ही आपका कौन सा है, तो भिवानी बॉक्सिंग क्लब बीबीसी जिसको हम बोलते हैं, भिवानी बॉक्सिंग क्लब, ये भी आपका कहाँ पे भिवानी में रहेगा। इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना इक्कीस मार्च दो हजार इक्कीस मार्च 2003 को जो है इसकी स्थापना की गई। किसके द्वारा, तो आपके किसके द्वारा, जगदीश सिंह के द्वारा। जगदीश सिंह जो मुक्केबाज जगदीश सिंह और कैप्टन आपके, और दूसरे कौन थे, कैप्टन हवा सिंह। तो इनके दोनों के द्वारा जो आपके भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना की गई थी। अब जो कैप्टन हवा सिंह है उनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया, उनका संबंध कहाँ से रहेगा, ये आपके लिए क्वेश्चन रहेगा, तो आप कमेंट कर देना। पलवल जो आपका कौन सा कॉटन सिटी जो है पलवल रहेगा। इसके अलावा अंबाला आपका मिक्सी सिटी हो जाएगा, ये भी आप ध्यान रखोगे। इसके अलावा भिवानी जो है आपका मिनी क्यूबा छोटी काशी आपका बोला जाता है, छोटी काशी मंदिरों की अधिकता के कारण। करनाल जो आपका कौन सा हरियाणा का पेरिस कर्ण नगरी जो आपका करनाल को बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 32 दिया गया कि द पुस्तक, आपकी पुस्तक है कौन सी, सिटीजनशिप एंड सोशल क्लास, तो आपकी ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो किसके, टी एच मार्शल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे देखिए जो 34 क्वेश्चन जो दिया गया है आपको ये क्या गया कि भारत में जीविका सरलता सूचकांक, इंग्लिश में देखिए आपका ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जो है वो किसके द्वारा लिए रिलीज किया जाता है, तो आपका ministry of housing and urban affairs, option number A जो है यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद 35 देखिए रीजनिंग का क्वेश्चन दिया गया है कि आपके सामने ये जो लेटर दिए हुए हैं आपकी कंप्लीट अल्फाबेट है एक श्रृंखला में वर्णमाला के अंतिम अक्षर से पहले अक्षर, तो अंतिम आपका जेड हो जाएगा, इससे पहले वाला कौन सा वाई, और वाई के जो आपके बाएं दसवां यानी इस साइड जो आपका दसवां कौन सा हो जाएगा, तो ये आपका वाई कितने पे है तो 25 पे 10 इस साइड चले जाएंगे तो कितने बचेंगे हमारे 15। इसको जो है एक एक करके हम काउंट भी करते हैं। देखिए यहाँ पे ये आपका वाई को छोड़कर इसके बाएं दसवां कौन सा, तो 1 2 3 4 5, उसके बाद 6 7 8 9 10, तो ये आपका दसवां कौन सा हो जाएगा, तो आपका ओ हो जाएगा, आपका ऑप्शन सी है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। या इसके अलावा हमने जैसे अभी किया वाई आपका कितने पे 25 पे है, दसवां अक्षर पूछा है तो 10 इसमें से माइनस कर दें 15 आपका कौन सा ओ हो जाएगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे 37, नेक्स्ट देखिए 36 यहाँ पे कि फोर्ज वेल्डिंग जो, ओके इसको देखिए फोर्ज वेल्डिंग जो है ये आपका कौन सा हो जाएगा, तो इसका आपका स्टेनलेस स्टील हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। अब ये वाला haryana gk का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे पहले भी एचएसएससी ने गलती की थी, यहाँ पे उपराज्यपाल आएगा या ना कि राज्यपाल आएगा, तो उपराज्यपाल रही थी कहाँ की, पुदुचेरी की, तो पुदुचेरी की कौन रही थी, तो ये क्वेश्चन पहले भी पूछ लिया गया, तब भी आपकी सेम स्टेटमेंट दी गई थी। राइट आंसर जो बनेगा वो कौन सा, option number C Chandravati. Haryana की पहली महिला राजनीतिज्ञ जिन्होंने राज्य के उपराज्यपाल के रूप में जो है कार्य किया था, कहाँ के, पुदुचेरी के, वो थी चंद्रावती। संबंध कहाँ से रहेगा, तो इनका चरखी दादरी के, चरखी दादरी के डालाबाद से जो इनका संबंध है, कहाँ से, डालाबाद से, चरखी दादरी के डालाबाद से इनका संबंध है। इनके जो है जन्म अगर देखें तो यहाँ पे 1928 में इनका जन्म हुआ था और उसके बाद अभी लेटेस्ट में जो इनकी 15 नवंबर 2020 में जो है इनकी मृत्यु हुई थी अभी तो इसलिए जो है ये शायद करंट अफेयर का भी क्वेश्चन हो सकता है। यहाँ पे जो बनेगा कौन सा, option number C right answer. Sano Devi कौन थी, कमेंट करके बता देना, ये क्वेश्चन आपके लिए है। नेक्स्ट देखिए 38 यहाँ पे दिया गया कि आपको सांकेतिक भाषा जो है, यदि आपके सामने कैबिनेट का आपका 70 है, ब्यूटी का आपका 60 है, तो प्रोडक्शन का क्या आएगा। यहाँ पे देखिए कितने लेटर हैं, तो आपके एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात अक्षर है, हर एक को दस से गुणा कर दिया कितना आ गया सेवेंटी। इसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः, तो आपके छह लेटर है, दस से गुणा कर दिया साठ। इसके अलावा देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो दस है, दस को कितने से दस से गुणा करेंगे तो सौ आ जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे दोबारा से कंफर्म करते हैं, देखिए यहाँ पे ये पांच हो गए और आगे वाले पांच, तो दस हो गए, बिल्कुल सही है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे जो 39 जो दिया गया इसका आपका कितना हो जाएगा, तो इसका आपका लगभग ऑप्शन नंबर डी बनेगा, क्योंकि टेम्परेचर कितना होता है तो वो लगभग तैंतीस हजार डिग्री सेल्सियस, जो तैंतीस हजार डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। और यहाँ पे इसको केल्विन में करेंगे तो इसको केल्विन में भी कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी ही जो इसका राइट आंसर बनना चाहिए। नेक्स्ट देखिए फोर्टी, हरियाणा की यह नृत्य जो है शैली प्रश्नोत्तरी के बारे में पूछी होती है, कौन सी आपकी लूर नृत्य हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। तो हमारा कौन सा लूर बनेगा। लूर के बारे में आपका क्या है, लूर का मतलब आपका क्या होता है, लड़की होता है, और इसे लूर नृत्य कब होली के आसपास आपका ये नृत्य किया जाता है, और इसी में जो आपके प्रश्न उत्तर जो है वो पूछे जाते हैं। ये कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। और यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। इसके अलावा झूमर, झूमर को क्या बोला जाता है, तो हरियाणवी गिद्दा जो है वो बोला जाता है, हरियाणवी गिद्दा बोला जाता है आपको किसको, झूमर को। इसके अलावा धमाल जो है आपका महाभारत काम काल से चलता हुआ आपका नृत्य कौन सा आपका जो रहेगा धमाल, जो कि हरियाणा का सबसे प्राचीन नृत्य रहेगा। इसके अलावा ये देखिए आपका फाग नृत्य, तो फाल्गुन महीने में आपका जो है फाग नृत्य किया जाता है, होली से एक महीने पहले शुरू हो जाता है, तो ये आप करेगा। यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद कंप्यूटर बड़े और बहुत शक्तिशाली कंप्यूटर होते हैं जिनकी मेमोरी बहुत अधिक होती है, तो वो कौन सी हो जाएगी, तो आपके सुपर कंप्यूटर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पे देखिए सही मिलान करने है और यूनिवर्सिटी जो है उनका एड्रेस बताना है, तो ये तो बिल्कुल आसानी से कर दोगे। चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी कब बनी थी आपकी, तो ये 2003 में बनी थी। आपको ये भी इनकी डेट भी आप इसको ध्यान रखेंगे, 2003 में, और कहाँ पे रहेगी, ये सिरसा में रहेगी। इसके बाद नेक्स्ट देखिए गुरु जम्बेश्वर कब उन्नीस में बनी थी और कहाँ पे, ये आपकी हिसार में रहेगी, तो आपका सेकंड का ऑप्शन नंबर थर्ड बनेगा। देखिए पहले का आपका दूसरा है, तो आपका या तो ये होगा, ये आपकी ये दो तो कटे हो गई। उसके बाद नेक्स्ट देखिए आपका गुरु जम्बेश्वर हिसार, दूसरे का आपका थर्ड, तो यानी राइट आंसर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। इसके अलावा जो आपका एमडीयू दिया हुआ है महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी जो है इसकी स्थापना कब हुई, इसकी उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है स्थापना हुई थी, ये आप इसको नोट करें। मैं एमडीयू जो है आपकी कहाँ पे रोहतक में रहेगी। इसके अलावा महर्षि मार्कंडेश्वर यूनिवर्सिटी तो ये हमारी कहाँ पे अंबाला में रहेगी, तो महर्षि मार्कंडेश्वर या M M M M U जो आपकी कहाँ पे मुलाना अंबाला में रहेगी, इसकी स्थापना कब हुई, तो इसकी आपकी 1993 में जो है स्थापना हुई थी। यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर जो बनेगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो दिया गया है कि आपका सीपीयू एक छोटी चिप पर स्थित होता है और इसे क्या बोला जाता है, क्या हो जाएगा माइक्रो प्रोसेसर। इसके बाद 46 यहाँ पे दिया गया कि अकबर के किस भाषा को जो है मुगल दरबार की प्रमुख भाषा बनाया गया था, तो वो कौन सी आपकी पर्शियन हो जाएगी, ऑप्शन डी। और इसके अलावा जो है अकबर का टाइम जो था इसमें जो है हिंदू, हिंदी भाषा का जो है आपका स्वर्ण काल भी बोला जाता है अकबर के टाइम को। अकबर जो है बिल्कुल अनपढ़ था, ये भी आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे, अकबर जो है बिल्कुल अनपढ़ था, बिल्कुल भी पढ़ा लिखा हुआ नहीं था। राइट आंसर जो बनेगा ऑप्शन नंबर डी बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट जो दिया गया, नेक्स्ट आपके सामने 47 का ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा। इसके बाद इंडियन ओपिनियन जो है आपका किसके द्वारा स्थापित एक समाचार पत्र है, तो किसके द्वारा, तो ये आपके महात्मा गांधी के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। कब इसका जो है प्रकाशन किया गया, तो 1903 में किया गया, कहाँ पे, डरबन में। डरबन आपका कहाँ पे, साउथ अफ्रीका में। जो साउथ अफ्रीका में इन्होंने जो है डरबन में आपका जो 1903 में इंडियन ओपिनियन जो है समाचार पत्र इसका प्रकाशन किया था। और अगर इसके पहले आपके एडिटर जनरल, पहले एडिटर जनरल की भी पूछा गया है, क्योंकि महात्मा गांधी ने अकेले नहीं किया था, इनके साथ एक और थे, वो कौन थे, मनसुख लाल जो है, मनसुख लाल जो है इस नाम के एक पर्सन और थे, तो इन्होंने जो है दोनों ने मिलकर जो है आपका इंडियन ओपिनियन चलाया था। और इसके जो मनसुख लाल जो है ये इसके पहले एडिटर जनरल जो है बने थे। राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट आपका 49 यहाँ पे कि ब्रेजिंग में जो आपका किस कौन सा इस्तेमाल होता है, तो बोरक्स हो जाएगा। करनाल का युद्ध कितनी बार क्वेश्चन राइट आंसर आप बता देना इसका 59 का, क्योंकि बहुत बार जो ये क्वेश्चन पूछ लिया गया। अब देखिए जो आपका नेत्र दोष हाइपर मेट्रोपिया जो है दूरदृष्टि दोष जिसको बोला जाता है। अब देखिए यहाँ पे नाम तो दूरदृष्टि दोष है, लेकिन इसमें जो है दूर का बिल्कुल साफ दिखाई देता है, दूर का साफ दिखाई देता है, नजदीक का में साफ नहीं दिखाता, तो वही आपका दूरदृष्टि दोष होता है। कहीं इसके नाम से आप कंफ्यूज हो जाओ कि दूरदृष्टि दोष में हमें दूर का दिखाई नहीं देता। तो इसमें जो आपका कौन सा लेंस यूज होता है, तो कौन सा आपका जो आपका convex lens option number A जो है वो राइट आंसर रहेगा इसका। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट आपके सामने जो दिया गया है 53, दाहिने हाथ का जो शंख है वो ये किसकी रचना रहेगी, तो सैयद गुलाम हुसैन शाह की। दोबारा से रिपीट में ये क्वेश्चन पूछ लिया। बंसीलाल आपके हरियाणा के जो आपके लो पुरुष जो बोला जाता है, आधुनिक हरियाणा के निर्माता आपका बंसीलाल चौधरी बंसीलाल हरियाणा के 3 बार जो है वो सीएम रह चुके हैं। उन्नीस सौ छियानवे में जो है इन्होंने शराबबंदी का भी कार्य किया था। 54 यदि आपका ए आपका 1 और 2 है, एक समुच्चय है, तो निम्न तत्वों में से 1 और 2, और आपसे क्या पूछा गया यहाँ पे the number of element in the power set of A, तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, तो जितने भी आपके एलिमेंट है यहाँ पे देखिए कितने एलिमेंट है, तो 2 है। तो जब भी इस तरह से आपको एलिमेंट निकालने हो तो आप क्या करो, 2 की पावर एन कर दो। अभी एन क्या है हमारे नंबर ऑफ आपके जो सेट हो जाएंगे यहाँ पे कितने हैं, तो 2 है, तो 2 की पावर 2 करोगे तो आपका कितना 4 हो जाएगा इसका। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो क्वेश्चन रहेगा 55 का आपका कौन सा फ्लक्स हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। 56 हरियाणा में जो है अरावली पर्वतों का सबसे ऊंचा स्थल कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए कौन सा रहेगा आपका धांसी हिल, यानी ढोसी की ढोसी पहाड़ियां जो है इसका राइट आंसर आपका यही होना चाहिए। इसके अलावा तो और यहाँ पे कुछ बनता नहीं है, तो डोसी हिल या आपका ढोसी पर्वत ही इसका राइट आंसर होना चाहिए। यहाँ पे मेवात पर्वत देखते हैं क्या माना जाता है। बाकी अरावली पर्वत जो है इसका सबसे ऊंचा आपका शिखर कितना है, तो छह सौ बावन मीटर है। कहाँ पे, कुलताजपुर नारनौल में पड़ेगा, या आपका ढोसी की पहाड़ी इसको बोल सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट आपके सामने जो 58 है, इसका आपका कितना साढ़े तीन सौ डिग्री बनेगा। अब नेक्स्ट देखिए, यह शहर जो हरियाणा का नैनो शहर कहलाता है, तो वो कौन सा आपका पंचकुला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है। उन्नीस सौ पिचानवे में जो इसकी स्थापना हुई थी। और इसके अलावा जो आपका पलवल कॉटन सिटी, झज्जर जो है वो आपका कौन सा शहीदों का शहर हो जाएगा। गुरुग्राम आपकी मेडी सिटी आपका जो है कैपिटल हब जो है कॉल सेंटर का वो बोला जाता है। इसके अलावा सोलर सिटी भी है इसको बोला जाता है, क्योंकि सोलर इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है उसका हेडक्वार्टर आपका गुरुग्राम में रहेगा। 2008 में जो इसको नगर निगम जो है वो बनाया गया था और 2016 में इसका नाम जो है चेंज करके गुड़गांव से गुरुग्राम किया गया। नेक्स्ट देखिए, फाइव जी तकनीक के बारे में निम्न में कथनों पर विचार करें तो देखिए यह आपकी क्या हो जाएगी, it is the next generation cellular technology that will provide faster and more reliable communication with ultra low latency. I think ये तो आप सभी बेटर जानते हो कि फाइव जी के बारे में। इसके अलावा साउथ कोरिया, साउथ कोरिया जो आपका फाइव जी स्टार्ट करने वाला पहला देश था और इसके अलावा यूएस में भी आई थिंक स्टार्ट कर लिया होगा, तो इसके अकॉर्डिंग राइट आंसर जो आपका ए और बी दोनों ही सही इसके होने चाहिए। बाकी देखते हैं इसके बाद नेक्स्ट देखिए 61 यहाँ पे जो दिया गया आपका जो एसिटिलीन गैस जो है वो उत्पन्न होती है किससे, वाटर और कैल्शियम कार्बाइड से। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे 62 की यदि बीते हुए कल से पहले का दिन गुरुवार था, यानी कल से पहले का दिन, ये आज का दिन है, ये कल का दिन है और इससे बीता हुआ यानी इससे पहले का दिन आपका कौन सा हो जाएगा, ये गुरुवार है, तो आज आपका शुक्र, सॉरी कल आपका शुक्र और आज आपका क्या हो गया शनिवार। इसने क्या कहा रविवार का कब होगा तो कल ही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे दोनों क्वेश्चन पूछ लिया कि हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी कहाँ पे है, तो आपकी 15-14 मीटर कौन सी करो की चोटी कहाँ पे, पंचकुला में रहेगी, मोरनी हिल्स में। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे राइट आंसर है। इससे पहले आपका जो अरावली हिल्स के बारे में भी पूछ लिया गया था वो अभी पीछे हमने डिस्कस किया है। और इसके बाद नेक्स्ट देखिए 65 का आपका इलेक्ट्रोस्लैग बनेगा, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 66 निम्न में से कौन सा जो है नगर आपका अंतिम मुगल शासक के नियंत्रण में था, तो कौन सा 66 जो है दोबारा से क्वेश्चन पूछा गया, शाहजहानाबाद जो है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। शाहजहानाबाद जिसको जो पुरानी दिल्ली के नाम से बोला जाता है। और इसके अलावा मैंने आपको टेलीग्राम पे ये क्वेश्चन शेयर किया था, तब काफी बच्चे बोले थे कि पानीपत है, क्योंकि जो है पानीपत में इब्राहिम लोदी, अब आधे, आधे बच्चों को तो यहाँ पे डाउट है कि इब्राहिम लोदी जो है वो आपका मुगल शासक ना होकर ये एक लोदी वंश का आपका शासक था और इसी को हराकर जो है मुगल वंश का जो है स्थापना की गई थी आपके कहाँ पे, दिल्ली सल्तनत पे या भारत में पंद्रह सौ छब्बीस के पानीपत के युद्ध के बाद। और आपका लास्ट जो है शासन कौन था, तो आपका मोहम्मद शाह जफ, मोहम्मद जफर जो है आपके सॉरी बहादुर शाह जफर जो है वो थे आपके लास्ट शासक। और यहाँ पे जो आपका कौन सा जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व करने वाले कौन थे, तो वो बहादुर शाह, बहादुर शाह सेकंड जो है जिनको हम बोलते हैं, इन्होंने जो है नेतृत्व किया था। और कहीं ना कहीं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विफलता का भी एक कारण माना जाता है, क्योंकि बहादुर शाह जफर जो है ये काफी ओवर एज थे, काफी ज्यादा बूढ़े थे, तो इसीलिए ये माना जाता है कि ये जो है जब इसके नेतृत्व करते यानी इसका नेता ही जो है जब आपके अयोग्य था इस युद्ध के लिए, इस क्रांति के लिए, तो हम कैसे जीत सकते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है बहादुर शाह जफर जो कि आपका अंतिम मुगल शासक हुआ करता था। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने दिया गया कि कार्बन जो है इसको बाएं से दाएं वर्ण आपके वर्ण के अनुसार सजाया जाए तो कितने अक्षर अपने ही स्थान पर रहेंगे, तो कितने रहेंगे आप इसको सजा के देख सकते हैं। आसान सा क्वेश्चन है, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं।
68 का आपका कौन सा बनेगा, तो ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा आपका थिकनेस ऑफ मटेरियल। इसके बाद 69, अ, इस राजमार्ग में भारत का सबसे बड़ा टोल प्लाजा, दोबारा से क्वेश्चन आ गया, कौन सा, Delhi Gurugram expressway, option number A जो सेकंड यहाँ पे राइट आंसर। केएमपी, केएमपी कुंडली मानेसर पलवल जो है आपका, अ, जो आपका पश्चिमी परिधि एक्सप्रेस वे बोला जाता है, इसकी लंबाई कितनी है, तो लंबाई आपकी एक सौ पैंतीस पॉइंट जो छह किलोमीटर एक सौ पाँच या छह के आसपास रहेगी आपकी। और इसके अलावा नेक्स्ट देखिए जीटी रोड आपका जो ग्रांड ट्रंक रोड जो है वो किसके द्वारा, शेरशाह सूरी के द्वारा बनाया गया। और इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका कौन सा रहेगा, सेवेंटी क्वेश्चन का आपका ऑप्शन नंबर सी बनेगा यहाँ पे फोर हेड जो आपका वेल्डिंग। इसके बाद राजा गजपत सिंह ने जो आपका 1775 में कौन सा किला बनवाया था, तो कौन सा आपका जींद का किला बनवाया था, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और ये गुहाना का किला जो दिया हुआ ये किसके द्वारा, ये पृथ्वीराज चौहान के द्वारा जो है बनाया गया था। गुहाना कहाँ पे, सोनीपत में। गुहाना की जलेबी जो है काफी फेमस, आपने सुना भी होगा इसके बारे में। इसके अलावा जो और आपका कौन सा, एक आपका गोपालगिरी का दुर्ग है, गोपालगिरी का दुर्ग जो कि इसने बलबन ने बनवाया था, कहाँ पे, गुरुग्राम में। ये जो है एग्जाम में पूछा जा चुका है ये वाला क्वेश्चन। इसके अलावा हांसी का दुर्ग जो है वो आपका कहाँ पे, हांसी में रह जाएगा। और इसके अलावा और आपका कौन सा, नाहर सिंह का जो आपका असीरगढ़ का किला, सॉरी असीरगढ़ का किला जो है वो कहाँ पे, असीरगढ़ का ये आपका कहाँ पे, हांसी में रहेगा। और इसको आपका तलवारों का किला जो है वो बोला जाता है, कौन सा, तलवारों का किला। और ये भी किसने बनाया था असीरगढ़ का किला, पृथ्वीराज चौहान ने। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे 72, इसका आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट आंसर बनेगा। 74 यहाँ पे दिया गया कि कौन सा जिला आपका बाईसवां जिला, तो कौन सा चरखी दादरी, और चरखी दादरी भी जो है काफी फेवरेट हो चुका है एचएसएससी का, बहुत बार जो है इसी घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट 76 यहाँ पे कि आपको जो थर्मिट वेल्डिंग का आपका कौन सा ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट बसई आर्द्र भूमि जो है हरियाणा के किस जिले में स्थित है, तो कहाँ पे रहेगा, ये आपका गुरुग्राम में रहेगा, ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और अभी लेटेस्ट की जो आपकी न्यूज़ थी, शायद आपने देखा होगा, टेलीग्राम पे मैंने शेयर किया था, सुल्तानपुर, सुल्तानपुर और भिंडावास जो है इनको आपका वेटलैंड के रूप में शामिल किया गया, इनको रामसर साइट के रूप में शामिल किया गया सुल्तानपुर और भिंडावास को। ये दो जो है आपके हरियाणा के है, टोटल जो है चार शामिल किए गए थे इस बार। टोटल अभी कितनी होगी वेटलैंड या रामसर साइट, कमेंट करके बता देना। आई थिंक 46 हो गया, पहले 42 थी। और ये आप ध्यान रखोगे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट 80 देखिए यहाँ पे कि एक बक्से में आपकी तीन नीली है, दो सफेद है और चार लाल जो है कंचे हैं। और यदि आपका क्या है, आपका यहाँ पे यादृच्छिक रूप से बक्से से एक कांच निकाला जाए तो प्रायिकता क्या होगी कि वह सफेद होगी। अब देखिए यहाँ पे प्रायिकता प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चन हमने देखा था, ऊपर तो आपके क्या हो जाएंगे, पॉसिबल चांस हो जाएंगे, कितनी पॉसिबल है, नीचे आपके टोटल जो हो जाएंगे टोटल कितने हैं। अब देखिए पॉसिबल चांस क्या हो सकते हैं, उसने क्या बोला है कि यहाँ पे जो आपकी कंचा जो है वो निकाली जाएगी और वो सफेद होगी, तो यहाँ पे सफेद के कितने चांस है, तो आपके दो चांस है, यहाँ पे सफेद के दो हो गए। इसके बाद टोटल चांस कितने हैं, तो आपके तीन और दो पांच और चार नौ हो जाएंगे, तो दो बटे नौ जो इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो है यहाँ पे क्वेश्चन जो आगे रहेगा, आगे हमारे हिंदी और इंग्लिश जो है वो आ जाती है। इससे पहले देखिए 82 जो क्वेश्चन दिया गया, न्यायालय के द्वारा जो है घोषित किया जाना कि एक व्यक्ति उस अपराध का दोषी नहीं है जिसका मुकदमा न्यायालय में चल रहा है, तो आपका बरी होना ही आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए अब जो है आपके सामने कौन सा हो गया, तो यहाँ पे देखिए आप ऊपर ये लाइन देख सकते हैं, ये आप पढ़ते जाइए और यहाँ पे क्या है आप जो है टेलीग्राम पे आप पीडीएफ डाउनलोड करते जाइए और अपने एग्जाम की तैयारी जो है करते रहिए और बिल्कुल भी डीमोटिवेट ना हो। एग्जाम देखिए आपके सामने बहुत जल्दी आने वाले हैं और इस टाइम में जो है जो बच्चा मेहनत करेगा, जो बच्चा तैयारी करेगा, वही जो है आगे सक्सेस हो पाएगा। और कुछ बच्चे ऐसे जो नेगेटिव थॉट लेकर अभी बैठ जाएंगे कि एग्जाम नहीं होने वाले, वो सरकार का काम है जब होगा, लेकिन अपना काम क्या है, अपना काम पढ़ते जाना है। तो आप अपनी तैयारी को ना छोड़ें, आपने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है तो बस थोड़ा टाइम हो रहा है, थोड़ा सा और वेट करें ताकि जो है आने वाले एग्जाम्स को हम अच्छे से क्रैक कर पाएं। इसके बाद देखिए 87 जो दिया गया यहाँ पे इंग्लिश के हम बाद में करेंगे, पहले हिंदी करते हैं। 87 साहित्य में कवि काव्य की शोभा बढ़ाने के लिए, यानी आपके किसके, जिस तरह जो औरत जो है वो गहनों का यूज करती है, उसी तरह आपका कवि जो है वो अलंकार का यूज किया जाता है। एक तरह से अलंकार जो है वो आपको गहनों से ही, गहनों के रूप में ही माना जाता है। इसको ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। 88 देखिए कि आयुष्मान शब्द जो है इसका आपका स्त्रीलिंग रूप क्या हो जाएगा, तो आयुष्मती होगा, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद 89 देखिए आई थिंक ये तो सभी को पता होगा, हवा लगना, हवा लगना तो सभी को पता होगा। जब हम घर से बाहर जाते हैं तो घर वाले खुद ही बोल देते हैं कि तुझे तो बाहर की हवा लग गई है, यानी तुझे जो है असर आने लग गया बाहर का, तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। इसके बाद तुम सवेरे जो है जल्दी नहीं उठते, तो इसमें कौन सा हो जाएगा, तो आई थिंक कृत्यवाचक ही इसका होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 86 यहाँ पे जो दिया गया है आपके सामने कि the question consist of an expression, आपके सामने क्या फोर पॉसिबल अल्टरनेट है और आपको मोस्ट करेक्ट मीनिंग बताना है इसका, the smell to a rat, तो आपका इसका क्या आएगा, तो आपका सस्पेक्ट फुल डीलिंग आपका ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। और देखिए जो 86 है आपका ऑप्शन नंबर बी बनेगा यहाँ पे। इसके बाद 85 जो दिया गया आपको मिस स्पेल्ट वर्ड जो है छानना है, तो देखिए ग्रामर यहाँ पे क्या आएगा, ए नहीं ई नहीं, यहाँ पे ए आएगा, यानी ग्रामर की स्पेलिंग क्या होती है, G R A double M A R जो है इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 84 जो दिया गया है कि आपको it brings each other to, तो यहाँ पे क्या आएगा डिस्ट्रॉय का आपका यहाँ पे इनमें से कोई एक वर्ड आएगा, तो आप इसको सेलेक्ट करके जो है इसमें फिल फिल कर सकते हैं और कमेंट करके बता देना। इसके बाद देखिए ये देखिए क्वेश्चन टैग का, आई थिंक ये तो आप कर ही लोगे क्योंकि जो बच्चे अभी रेगुलर जुड़े हुए हैं हमारे साथ, मैंने उनको एक चीज़ बताई थी क्वेश्चन टैग से जुड़ी हुई, आई थिंक इससे आपका जो है ये डाउट क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग जो आपका कौन सा सिर्फ एक ही जो है आपका यहाँ पे बनता है, तो वो आप इसका राइट आंसर कर सकते हैं। तो ये थे आपके 90 क्वेश्चन। अब कोई बच, कुछ बच्चे आकर ये बोलेंगे कि आपने क्वेश्चन बीच में छुड़वा दिए, तो नहीं, बीच में नहीं छुड़वाए हैं, क्योंकि ये जितने भी हमने HSSC के पेपर करवाए हैं अभी तक, उन सभी में जो है ये क्वेश्चन बार बार पूछे जा रहे हो। हर बार जो है मैंने आपको ये क्वेश्चन भी करवाए हैं। आई थिंक पहले भी तो शायद ये इंग्लिश के नहीं करवाए थे, लेकिन अभी जो है पीछे के दो दिन से लगातार आपको ये क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं और आपको इसका जो है ट्रिक भी बताई थी कि आप इसको कैसे याद रख सकते हैं। मैंने आपको कोई फॉर्मूले या आपके जो रूल जो है वो याद नहीं करवाया, मैंने बस आपको दो चीज़ बताई थी, उससे आपको जो है क्वेश्चन टैग आपके जो कवर हो जाएंगे। तो इस अकॉर्डिंग जो है बस थोड़ी सी आपको मेहनत करनी है, थोड़ी सी हम कर रहे हैं, मिलकर साथ चलते हैं और जल्दी ही जो है एग्जाम को क्रैक कर लेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, और यहाँ पे हमारे 90 क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। अगर थोड़े बहुत क्वेश्चन बचते हैं तो वो हम जल्दी ही डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा कंप्यूटर की क्लास जैसे कि मैंने आपको बताया आज ही जो आपके लिए कंप्यूटर की क्लास आ जाएगी, तो उसके लिए जो है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर लें कि कंप्यूटर की क्लास जैसे आएगी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।